जैम आता दी दोस्तों, आप सभी लोग अपने दुश्मन से परेशान होते होंगे, जाने अन जाने में आपकी किसी से दुश्मनी हो गई होगी, आज के समय में दुश्मनी एक ऐसी चीज बन गई है, जहां इंसान छोटी छोटी बातों पर बुरा मान जाता है, क्योंकि हर व व्यक्ति को बोलने से पहले दस बा सोचे कि हम क्या उसे बोल रहे हैं, क्योंकि दुश्मनी की सबसे बड़ी वजा है हमारी जुबान, हमने कुछ बोल दिया और सामने वाले ने गला समझ लिया, और यहीं पर दुश्मनी पढ़ गई, और शब्द वापस नहीं लिये जा सक आप सिर्फ कह सकते हैं कि मैं अपने शब्द वापिस लेता हूं, लेकिन आपने अपने शब्द तो प्रेजेंट कर दिये और अगले इंसान का दिल दुख चुका है, और एक बार जो गांट बंद जाती है, तो वो फिर बंद ही जाती है, तो जरूरत सिर्फ आपके इतनी ह कि आप कब किसी को क्या कह रही है, इस बात का जरूर ध्यानक है, दूसरी बात है कि दो विक्तियों के बीच में अगल एड़ाई हो रही है, और किस बात पर हो रही है, और हमें उस बात का बिल्कुल पता नहीं है, तो हमें उसमें नहीं पढ़ना चाहिए, आप बीच बचा करते हैं तो उसका मनमुटां मत करूंज़ाःगा उसे बैठ कर सुल cyclora जो लोग अच्छी होते हैं उन्हें कोई भी ब्रहमित कर सकता हैं कि वो बहुती भूले और सर्ल होुते हैं किसी बीद को बैट के करें मसले को सुलजाएं चौती बात है कि अगर आपकी किसी से दुश्मनी है और दुश्मनी की कई वज़ा हो सकती है तो भी आप उसे सुला पर अग्रसर करें बात करके बात को खतम करने की कोशिश करें और वही आपके लिए अच्छा है तो दोस्तों अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो कभी भी आपके शत्रू नहीं होंगे इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों